पहले मैं आपको short videos viral करने का proof दिखा देता हूँ ताकि आप भी अपने contents related hashtags ढूंद कर अपनी videos को करोणों लोगों तक पहुचा सके और करोणों लाइक ले सके अपनी short videos पे एक example के तौर पे बताऊं तो चार creators ने same time पे same topic पे video बनाया उसमें से एक की short video viral हो गई बाकी team की नहीं हो पाई तो एक ऐसा राज बताने वाला हूँ जिसको use करके आप बहुत जाता grow होने वाले hashtags का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपनी short videos को viral कर सकते हैं मैं सीधा आपको अपनी screen पे लेके चलता हूँ और मैं बताता हूँ आपको की आप अपना short video कैसे viral कर सकते हैं उससे पहले एक request है कि आप इस channel पे नए हैं तो इस channel को subscribe कर दीजिए bell notification on कर दीजिए इस video को like भी ज़रू कर दीजिए क्योंकि इस channel पर में startup, marketing और business related videos लाता रहता हूँ तो mobile google browser में हमको जाना है इस पर टच करते ही इसमें option दिखाई दे के desktop site इसको हमें enable कर देना है इसको enable करने के बाद यहां पर हमको search करना है google ads तो मैं हाँ सर्च कर देता हूं google ads Google ads search करने के बाद यह पहने number पर जो option दिखाई दे रहा है get google ads sign in तो इस पर sign in कर लेना है इस पे अगर आपका account नहीं बनाओ तो Gmail ID आप डाल दीजिए तो इसमें आपका account create हो जाएगा और इसमें आपसे ये offer दिखाएगा आपको उस समय तो आपको offer ना click करते हुए इसमें login कर देना है क्योंकि आप add नहीं कर रहे हैं कि आपको deposit इसमें करना पड़े तो मैं इसमें अपना Gmail ID डालके पहले login कर देता हूँ login करने के बाद देखेंगे कि page कुछ इस तरीके से खुल जाएगा फिर यहाँ पर हमें option देखने को मिलेगा tools and setting तो tools and setting पर हमें click करना है इस पर click करने के बाद यह कुछ options देखेंगे हमको billing, setup, measurement, bulk action तो इसमें जो सबसे नीचे ही जो option दिया है इसमें planning इसमें click करना है planning पर जैसे ही click करेंगे फिर इसमें बहुत सारे options खुल जाएगे तो इसमें हमें थोड़ा सा उपर करेंगे इसको, तो यहाँ पर हमें option देखने को मिल रहा है keyword planner का तो इस keyword planner option को हमें touch करना है यह open करते ही इसमें हमें अपने जो भी famous hashtags वगेरा हैं जिसको हम आच्छे से scan करना चाहते हैं इसमें कितनी percentage के growth है वो hashtags इसमें हमको डालने हैं यह discover new यह जो आप देखने है discover new keywords इस पर click कर लेते हैं पहले अब यहाँ पर यह open हो जाएगा इसमें हमको अपने hashtags डालने हैं यह यहाँ पर click करेंगे अब उसके बाद जैसे मैंने मान लीजिए किसी ने भी pushpa song पर वीडियो डाला या बहुत सारी चीज़े चल रहे हैं उस पर हमने वीडियो डाला तो जो भी famous hashtags हैं वो उठा के हमको इसमें लिख देना है और नहीं तो मैं इसमें भी pushpa लिखता हूँ पुश्पा इसको सर्च करेंगे इसको सर्च करते हैं यह देखिए यह results हमारे सामने हैं तो इसमें हम आगे देखेंगे कि इसमें यह देखें यह देखिए यह pushpa लिखा है तो इसमें मन्थली सर्च भी बता रहे हैं और इसमें कितना growth है यह भी हमको बता रहा है इसमें ग्रोथ है 900% का और इसमें ये competition बता रहे कि इसमें competition कितना है तो इसमें low competition है तो इसको आप ले सकते हैं hashtag में और इसके नीचे और देखें तो ये देखें पुश्पा मुवीज जो लिखा हुआ है hashtag पुश्पा मुवीज लिख सकते हैं इसमें और इसमें 9900% का हो थे इसमें और इसमें competition बिल्कुल ही low है इसमें competition तो इस keyword को इस hashtag को आप ले सकते हैं तो इसमें आपको करना कैसे है कि इसको simply left में click करना है जैसे ये दो hashtag हमको पसंद आ रहा है तो इसको click करेंगे इसके box पे और इसको भी click करेंगे इसको भी click करेंगे इसको click करने के बाद इसको scroll down करेंगे नीचे की तरफ यहाँ पर हमें यह copy का option देखने को मिल रहा है यहाँ पर यहाँ से हम इसको touch करके copy कर देंगे तो इसको हम minus करके notes में जाएंगे notes में जाने के बाद इसको पेस्ट करेंगे अब इसे पेस्ट करने के बाद यहां पे हम स्टार्टिंग में अपना हैश्टेक लगाएंगे और इसके स्पेस क्लियर करेंगे दोस्तों यह बहुत ही जबरदस्त तरीका है इस तरीके को इस्तमाल करके मेरे बहुत से लोग हैं जिनों ने अपनी शॉट्स वीडियो को बहुत तेजी में वाइरल किया है मतलब 50 में से 45 लोग ऐसे हैं जिनों ने इस तरीके का इस्तमाल करके अपनी वीडियो को बहुत ही तेजी से ग्रो कर लिया है तो इसमें हम अब हैश्टेक्स यूज करेंगे इसमें स्पेस क्लियर कर देना है क्योंकि फिर इसमें हैश्टेक्स लेता नहीं है तो यह हमने हैं हैश्टेक्स लगा दिया अब इस हैश्टेक को हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उस वीडियो में हमको यही हैश्टेक्स यूज करना है और जैसा कि मैंने आपको बताय करना है कि क्योंकि जितनी भी स्कैनिंग होते हैं जितना इंटरनेट चलता है सब गूगल की थ्रूइ चलता है तो गूगल से अच्छा हमको कोई नहीं बता सकता कि कौन सा कीवरड कौन सा हैश्टेक कितनी ग्रोथ पे हैं तो इस तरीके को आप लोग इस्तिमाल कीजिये और इ अगर आपका कोई स्वाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर मुझसे पूछिए